नमस्कार दोस्तों, इवियम पर लगतार उठ रहे सवालों के बीज महराश के पूने जिले में एक राजस्व अधिकारी के कार्याले से Electronic Voting Machine यानि की इवियम की चोरी हुई एक नियंतरन यूनिट को पुलिस ने बरामत कर लिया है इस मामले में दो लोगों को गिरफतार भी किया गया है दूस्तों, ये चोरी तीन फरवरी को सासवर्ड में एक तहसीलदार की कार्याले में हुई थी इसका एक CCTV फुटेज भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था देखिए इस वीडियो को वीडियो में कुछ लोग कार्याले के कमरे में दिखाई दे रहे हैं उन्होंने हाथ में EVM भी पकड़ी हुई है और कुछ और सामान भी नजर आ रहा है इस मामले पर एक सीनियर पुलिस अधिकारी ने बताया है कि घटना के बारे में सोमवार को जानकारी मिली थी इसमें तीन लोगों ने कथतोर पर तहसीलदार कार्याले से EVM की कंट्रोल यूनिट और कुछ सामान चुराया था उन्होंने कहा कि चोरी के 24 घंटे के अंदर EVM की चोरी हुई नियंतरन इकाई बरामत कर ली गई आधिकारी ने ये भी बताया हमने अपराद में शामिल दो लोगों को पकड़ा और जिले के जेजूरी इलाके में उनके पास से नियंतरन इकाई बरामत की इसके बाद आगे की जाच की जा रही है उन्होंने कहा कि तीनों आरोपियों के खिलाफ सासवर्ड पुलिस टेशन में मामला दर्च किया गया है वहीं दोस्तों चुनाव आयोग ने संग्यान लेते हुए राज्य सरकार को निर्देश चारी कर दिये हैं उन्होंने कहा है कि तीनों आरोपियों को ततकाल प्रभाव से निलंबित करके आगे की कारवाई की जाएगी फिलहाल चुनाव आयोग ने राज्य को छेत्र के उप विभागी अधिकारी तहसीलदार और उप विभागी पुलिस अधिकारी को निलंबित करने और उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कारवाई शुरू करने का निर्देश दे दिया है वहीं राज सरकार को प्रिशिक्षन और जागरूकता के सुरक्षा प्रोटोकॉल सुनिश्चित करने के लिए जिला चुनाव अदिकारी, पुलिस अधीक शक और जिला कलेक्टर से स्पष्टी करन मांगने का भी निर्देश दिया गया है फिलहाल इस खबर में इतना ही, ये खबर आप उल्टा चश्मा यूसी पर देख रहे हैं मेरा नाम है फरीन अंसारी, आप रहें स्वस्त, मस्त, बस यही है दुआ मारी, मिलते एगली वीजियो में, तब तक के लिए अलविदा